नमस्कार दोस्तों सभी लोगों का स्वागत है आपके अपने इस चैनल माउरिया ग्रू एकैडमी पार दोस्तों कन्या सुमंगला योजना के तहत आप सभी लड़कियों को सभी छात्रों को मिलेगा 15,000 पे जी हां दोस्तों यदि अगर आप इसका लाब उठाना चाते हैं तो इस वीडियो को पूरा अंतक जरूर देखीगा तो इस वीडियो को देख रहे हैं तो लाइक कर दीजिगा और चैनल पर नीव जरूर हैं तो सब्सक्राइब करके वैलेकन वाली गंटी को हिट कर लीजे आने वाली परतेक नोटिफिकेशन अपडेट भी अपडेट आपको मिलता रहा है दोस्तों आपको बता दूँ मैं कि इस योजना के तहत आप लोगों को मिलेगा 15,000 पे सबी लड़कियों को जो आवेदन करना चाहती हैं उनका 15,000 पे सिधा डिरेक्टली आपके खाते में आपके एकाउंट में जाएगा तो चलिए जान लेते हैं कैसे आवेदन करना है और क्या क्या डॉकुमेंट लगेगा सबसे पहले तो आप लोगों को बता देना चाहता हूँ कि इस योजना के तहत आप लोगों को पूरी जुड़ी जनकारी दी जाएगी इस वीडियो में पूरा अन तक आप लोगों को देखना होगा तभी आप लोगों को समझ में आएगा इस योजना की रासी कैसे मिलेगी ठीक है तो आप लोगों को अपलाई करना है और भी ओनलाइन चिहां आप खुद घर बैठे कर सकते हैं या नई दे की साइवर कप के माधियम से भी करवा सकते हैं तो चलिए दोस्तों देर ना करते हैं यहाँ पर देख सकते हैं कन्या सुमंगला योजना का सुवा रंब उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी अधित्यनाथ जी द्वारा राज्य के कन्याओं के भविश्य को बहतर बनाने के लिए किया गया है सबसे पहले जमां बता दना चाहता हूं कि इस योजना की रासी सिर्फ उत्तर प्रदेश की निवासियों को दी जाएगी उत्तर प्रदेश की ये दिए अगर आप निवासी हैं तो इस वीडियो को देख रहे हैं तो अंतक जरूर देखेगा अगर आप किसी अधर राज्य के हैं तो नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बता दीजेगा आपके लिए भी कोई नई योजना आएगी जाय से या आप लोगों को इनफर्मेशन मिलता रहेगा इस कन्या सुमंगला योजना 2021 के तहट यहां पर आप लोग देख सकते हैं 2021 के तहट एक परिवार की दो वेटियों को ही लाव प्राफ्थ होगा इसतर प्रदेश सरकार ने राज्य के लोगों को कन्याओं के प्रति जागरूक करने के लिए यह एक संपून योजना बनाई है आप लोगों के लिए उसके बाद मैं आप लोगों को बताना चाहूंगा राज्य सरकार द्वारा इस योजना के तहट बालिकाओं को 15,000 रुपे जिहां दोस्तों कुल धनरासी दी जाएगी 15,000 रुपे बालिकाओं को दी जाने वाली कुल धनरासी 6 समान किस्त में बाटी जाएगी इस कन्या सुमंगल योजना 2021 के अंतगरत कन्याओं के परिवार की अवार्सिक आए अधिकतम 3 लाख रुपे से कम होनी चाहिए इससे जादा नहीं होनी चाहिए उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा इस योजनाओं का कुल बजट है 12 जिहां दोस्तों यहां पर देख सकते हैं यहां पर आप लोग देख सकते हैं 2021 से जुड़ी पूरी जनकारी आपको दी जाएगी दोस्तों इस वीडियो में बता दिया जाए कि जैसे कि आप सभी लोग जानते हैं कि कन्या सुमंगल योजना के तहट अंतगरत चात्राओं को सिच्छा पराप्त करने के लिए पर तो स उसके बाद कच्छा 6 में दाखिला लेने वाली चात्राओं को भी 2,000 रुपे परदान की जाएगी और उसके बाद कच्छा 9 में दाखिला लेने वाली चात्राओं को 3,000 रुपे यहां पर आप देख सकते हैं 3,000 रुपे परदान की जाएगी उसके बाद 10 वी और 12 पास करन अधिक के डिप्लोमा कोर्स में दाखिला लेने वाली चात्राओं को पांच जार रुपी परदान की जाएगी यहां पर देख सकते हैं आप लोगों को ठीक उसके बाद आपको बता दिया जाए कि आर्थिक सहायता परदान की जाती है अब सरकार द्वारा लखनों की प्राइम जाएगा चैन परकरिया सरकार द्वारा आरंब कर दी गई है आपको बता दिया जाए कि यह चैन परकरिया स्कूल के माधियम से की जाएगी ठीक आप लोगों को बता दिया जाए कि इस वीडियो में बस आंतिन तक आप लोगों को लास्ट तक अच्छी तरह समझना है कि इस स्योजना के सभलता पुर्वक्कानेवईन के लिए जिला अधिकारिक भी परियास करेंगे इस समय सरकार द्वारा अपर प्राइमरी एम प्राइमरी की छात्रों को चिनित किया जा रहा है इसके लिए सभी सुस्थानों में निर्देश भेज दिये गए हैं चैन परकरिया देख सकते हैं आप लोगों को बताय जा रहे हैं भरवधी 2021 तर लगभग 15,000 शात्रों का चैन किया जाएगा जिसमें 8,000 शात्रों की प्राइमरी ओं आपर प्राइमरी की होगी 5000 शात्रों मैधमिक शिच्चा की होगी ठीक उसके बाद यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं योजना का नाम बताये गया है कन्या सुमंगला योजना उसके बाद किसने लॉंच किया है तो उत्तर प्रदेश सरकार ने लॉंच किया है लाभ्यारत्री कौन है तो उत्तर प्रदेश की नागरिट है तो देश सी क्या है तो उत्तर प्रदेश की बालिकाओं को उच सिच्छा परदान करना तथा उनके भविश्य को उजवल बनाना है ठीक अधिकारी की विबसाइट आपको यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर क्लिक करने पर इसका ओफिशल विबसाइट मिल जाएगा आप लोगों को टेंसर नहीं लेना है यहाँ पर देख सकते हैं साल 2021 का यह अपडेट दिया गया है पूरी information आपको दी जाएगी यहाँ पर देख सकते हैं ठीक उसके बाद आर्थिक सहायता क्या होगा तो आर्थिक सहायता यहाँ पर देख सकते हैं 15,000 पर दिये गया है किस्ते कितनी होगी तो 6 किस्तों में यह रासी आपको मिलेगा बजट टोटल यहाँ पर देख सकते हैं 1200 कोड़ों रुपे रखा गया है टोटल आप लोगों को जनकारी दी जाएगी ठीक है सारी जनकारी आपको मिलेगा उसके बाद आपको कैसे इस योजना के तहट जुड़ना है सारी जनकारी दे देते हैं उसके बाद यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं एक कटिंग पेपर में भी आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिल रहा है यहाँ पर देख सकते हैं बालिका को जनम पर 2000 पेल रासी यहाँ पर रखा गया है ठीक आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर टोटल आप लोगों को जनकारी देखने को मिल जाएगा आप टोटल यहाँ पर पढ़ सकते हैं क्यूंकि आप लोगों को बता दिया जाए कि हमारे च योजना के अंद्गरत अपनी बेटी के लिए आवेदन करना चाहते हैं वह इस योजना का ओफिसियल विब साइट यहां पर आप देख सकते हैं इस पर जाकर ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं उत्तर परदेश कन्या समंगला सच्छम 2021 के तहत सरकार की तरफ से दी जाने वाली पिएट MS के माध्यां से लावेयरत्री के बैंक अकाउंट में हस्तारित कर दी जाएगी जिहां यह बड़ी इंफरमेशन है सभी छात्रों के लिए सभी लोगों के लिए तो वीडियो को ज्यादा से ज्यादा से ज्यादा से जादा करिएगा इसका क्या-क्या डॉकमेंट हो यदि वेटी गोद ली है तो गोद लेने का परमान पत्र भी लगेगा, यदि अगर आपने वेटी को गोद लिया है किसी तरह का तो आपको उसका परमान पत्र देना होगा, voter ID card लगेगा निवास परमन पत्र लगेगा बस इतने ही document लगेगे और कुछ भी नहीं लगेगा आपकी घर की दो वेटियां इस योजना का लाव ले सकती है तो फड़ा-फट आवेदन करने के लिए आप अपने official website पर चले जाएए वीडियो के description में दियावाई link आवेदन कैसे करना है चलिए जान लेते हैं पर अच्छी तरह समझाते हैं उत्तर परदेश जो परिवार अपनी बेटी इस योजना के 2021 के तहतलाब उठाना चाहती है उपलब्द करना चाहती है तो चलिए आपको इस टेविश टेप फॉलो कर देते हैं आते हैं और दिन कैसे करना है सबसे पहले आप लोगों को जो ओफिशियल वेबसाइट है वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा आप जाके क्लिक कर लिजेगा जैसे उस पर क्लिक करेंगे ऑफिशियल वेबसाइट पर जाने के बाद सामने एक होम पेज खोल जाए इस पेज पर आपको रेजिस्टेशन करना होगा जिहां यहां पर आप देख सकते हैं यहां पर टोटल स्क्रिंसोर्ट भी दिखाया गया है आप यहां पर स्क्रिंसोर्ट आप देख सकते हैं अच्छी तरह ठीक है यहां पर आप लोगों को रेजिस्टेशन करना होगा सारा मैं सहमत हूँ पर क्लिक करना होगा मैं सहमत हूँ पर क्लिक करने के बाद फिर एक नया पेज खुले जाएगा इस पेज पर आपको रेजिस्टेशन फॉर्म में पूछी गई सभी जनकारी जैसे की नाम, पता, मुवाइल नंबर माता पिता, अधार नंबर यदि सब कुछ भरना होगा इसके बाद, इसके पर आप OTP डाल कर सत्यापित करना होगा सही OTP डालने के बाद आपका रेजिस्टेशन हो जाएगा जैसे आपका रेजिस्टेशन होगा आपको user ID मिल जाएगी इससे आपका user ID आपको अपने मुवाईल पर और आपके email ID पर message कर दिये जाएगा उसके बाद आपको MKSY portal login करना होगा ठीक उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं जैसे user ID आपको मिलेगा यहाँ पर login आपको कर लेना है login करने के बाद यह capture code आपको यहाँ पर fill कर देना है आपको इस screen में पुरा अच्छी तरह बताया जा रहा है आप इसी तरह कर लीजेगा आपको login करने के लिए user ID और password डालना होगा इससे आपको login हो जाएगा registration होने के बाद आपको कन्या पंजिकरन फॉर्म मिल जाएगा इस पंजिकरन में फॉर्म में आपको अपनी बेटी से संबंदित पूछी गई सभी जनकारी भरनी होगी और सभी दास्तिवेच को upload करना होगा तथा फिर last में submit बटन पर click करना होगा इस तरह आप इस योजना तर के तहथ आपकी बेटी के लिए अवेधन फॉर्म भर सकते हैं जी हाँ अवेधन फॉर्म भरने के बाद आप लोग इसका परफिकरिया कर सकते हैं अजमा सकते हैं उसके बाद आप लोगों को बता दिया जाए कि अगर आप online अवेदन करने में किसी भी तरह का कोई भी जंजट होता है तो आपको tension लेने की जोरत नहीं है यहाँ पर offline की भी परक्रिया रखी गई है offline का मतलब यह है कि राज्य के जो लोग online अवेदन नहीं कर पा रहे हैं वह offline भी अवेदन कर सकते हैं offline के लिए बताया गया है कि आवेदन की पूरी परक्रिया हमने आपको पूरी विष्टार पुर्वक्त समझाया गया है समझाते हैं आची तरह ठीक सबसे पहले आपको अप्रक्त कारियले में निसुल्क प्राप्त कर सकते हैं मतलब अपने निसुल्क प्राप्त करने के बाद आपको फॉर्म में पुछी गई सभी जनकारी भरना होगा सभी जनकारी भरने के बाद आपको अवेदन फॉर्म के साथ आपने सभी जरूरी दास्तवेच को अटेच करना होगा अटेच मतलब सभी को मिला लेना होगा आधिकारिक द्वारा जिला प्रोवेशन अधिकारिक DPO को भेज दिया जाएगा DPO को सभी सूची सूचनाओं को आउनलाइन फीड करेगा और इन आफलाइन अनुपरयोग की आगे की प्रकिरिया आउनलाइन मोड में की जाएगी ठीक इस तरह आपका आफलाइन अवेदन सक्सेचफूल हो जाएगा मतलब जो आफलाइन करना चाहते हो नई देकी व्लॉक या कारियले से संपरक कर सकते हैं इससे जूड़ी जनकारी आपको पूरी दी जाएगी और वहाँ पर आपका सारा कुछ कर दिये जाएगा सक्सेचफूल और जो आउनलाइन करना चाहते हो मैंने आपको अच्छी तरह बता दिया है वीडियो के डिस्क्रेशन में लिंक दिया हुआ है आप खोश से भी कर सकते हैं धन्यवाद वीडियो कैसा लगा कमेंट बोक्स में जुरू बताएगा नेस्ट वीडियो लेकाएगा बहुत जल्द किसी भी तरह को कोई कोई कोस्चन हो तो कमेंट बोक्स में प करते एक notification अपडेट भी अपडेट अपको मिलती रहे धन्यवाद